एफ एल एन। न सिर्फ एक शिक्षक के लिए ये जानना ज़रूरी है, साथ ही साथ हमें जरूर जा, जानना ज़रूरी है twenty twenty N E P national education policy twenty twenty का एक ऐसा पहल, एक ऐसा अंग कह सकते हैं, एक ऐसी शाखा कह सकते हैं जिसमें शुरुआत हुआ है निपुण की, N I P U N निपुण। निपुण यानी एक ऐसा इनिशिएटिव जो इनिशिएटिव भारत में शिक्षा को बदल कर रख देगा, शैक्षिक परिवेश को बदल कर रख देगा। चलिए आइए इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम निपुण की फुल फॉर्म पर चलते हैं, फिर निष्ठा और उसके बाद एफ एल की बात करेंगे। निपुण यानी national national initiative, national initiative for for what, एक बार आप अपने आप से खुद पूछिए तब पता चलेगा। National initiative for what, for proficiency. जी हाँ, फॉर प्रोफिशिएंसी इन, किन किन चीज़ों में प्रोफिशिएंसी चाहिए? Reading and reading with understanding. ध्यान रखना है इसको, मैं इसलिए स्लो मोशन में थोड़ा सा कह रहा हूँ क्योंकि आपको इसको रटना नहीं है, इसको आपको महसूस करना है। महसूस करेंगे तो याद हो जाएगा। नेशनल इनिशिएटिव फॉर what, आप ऐसे क्वेश्चन करेंगे खुद से। For what? For proficiency in reading. जी हाँ, रीडिंग तो बहुत करते हैं लोग, लेकिन किसके साथ करते हैं? विद अंडरस्टैंडिंग करते हैं कि नहीं? With understanding and numeracy, and numeracy याद रखिए, ये है इसका full form, national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट सेक्शन पर। निष्ठा, N I S H T H A, निष्ठा। निष्ठा द्वारा, निष्ठा, सबसे पहले चलिए निष्ठा का थोड़ा सा परिचय ले लेते हैं। N C E R T, N C E R T का आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे एन सी ई आर टी का फुल फॉर्म। निष्ठा, ये भी है नेशनल इनिशिएटिव, ये भी एक तरह का नेशनल इनिशिएटिव है। तो चलिए देख लेते हैं निष्ठा का। N N I S H T H A, नाम बड़ा है लेकिन याद रखना भी बहुत आसान है, इजी है आपके लिए भी, टीचर्स के लिए भी, हर उस एस्पिरेंट के लिए जिसको कुछ करना है, जिसको जानना है। ओके, चलिए नेशनल इनिशिएटिव, एन आई का मतलब हो गया, ठीक है, national initiative. Okay, for what यहाँ पे भी है, किसके लिए? For school heads, for school heads. School के हेड कौन होते हैं? प्रधान अध्यापक, प्राध्यापक, okay, head master, school head, and teacher, T for teacher. Slow में कर रहा हूँ इसलिए कि आपको लिखना भी है, आपको याद रखना है। Teacher, teachers, okay, teachers holistic advancement. कैसा एडवांसमेंट होगा ये? होलिस्टिक होगा, पूरी तरह से होगा। होलिस्टिक एडवांसमेंट, एडवांस्ड बना देगा आपको। एडवांसमेंट किसको नहीं पसंद होता है? सबको पसंद होता है। तो एडवांस बनिए, जैसे आजकल के नए नए टीचर्स आ रहे हैं, खूब एडवांस हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं और कर भी रहे हैं, अच्छा भी कर रहे हैं। तो उस तरीके का करना है तो हमें निष्ठा ऐप लेना होगा और उसके तहत विद्यार्थी बनकर या टीचर बनकर या हेड बनकर हमें करना होगा national initiative for what? For school heads and teachers holistic advancement. Now jump to the next topic. ये है आपका एफ एल एन। एफ एल एन इसके कोर्सेज चल रहे हैं, इसके अभी ट्रेनिंग चल रही है। इसका मतलब होता है, जी हाँ, इसका मतलब है फाउंडेशनल, फाउंडेशनल, फाउंडेशन कैसी हो, foundational literacy and numeracy, okay, literacy and numeracy, numeracy numeric से संबंधित है, सॉरी। सो ये हो गया एफ एल एन का फुल फॉर्म। तो इन तीनों सेक्शन की बात हम कर रहे थे, चाहे वो आपकी निपुण की बात हो, चाहे निष्ठा की बात हो, चाहे एफ एल एन की बात हो, हर किसी के लिए ज़रूरी ज़रूरी है जानना। तो इसके बारे में संक्षिप्त सा परिचय दे देते हैं। चलिए निपुण के बारे में देते हैं परिचय। निपुण जो कि एक नेशनल इनिशिएटिव फॉर क्या है, फॉर व्हाट है, फॉर क्या है, for reading with understanding and and what. दो तीन बार आप इसको लिख लीजिए तो आपको याद हो जाएगा। तो निपुण जो चल रहा है उसका जो शिक्षा मंत्रालय इसको गवर्न कर रहा है, इसको संचालित कर रहा है, ये ध्यान रखना है। और ध्यान रखना है दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस का समय ये फोकस्ड रखा गया कि यहाँ तक हमें ऐसा करना है कि जो स्कूल शिक्षा है, जो उच्चतर शिक्षा है, जो माध्यमिक शिक्षा है, माध्यमिक उच्चतर शिक्षाएं हैं, इनको सही करना। जो तीन से नौ वर्ष की बात की जाती है, इसमें बच्चों को खेल खेल में सिखाना। खेल खेल में सिखाने का सेंस ये हुआ कि हम खेल के आइटम देंगे और उनको ऐसी शिक्षा देने के प्रयास करेंगे जिससे उसको अनुभवात्मक शिक्षा के नाम से भी जाना जाए, अनुभव करे बच्चा, अनुभवात्मक शिक्षा के नाम से भी जाना जाएगा। हम खेलों के आइटम्स देंगे, उसके माध्यम से सिखाएंगे। अब जैसे कि अभी हम लोग स्कूलों में गणित किट का इस्तेमाल कर रहे हैं, विज्ञान किट का इस्तेमाल हो रहा है, जिसमें ढेर सारे ठोस आइटम्स दिए गए हैं, उनको समझ कर, उनको छू कर, उनको जान कर बच्चा अनुभव करेगा और उससे सीखेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं निपुण एक स्कीम चलाया गया है जो 2020 एन ई पी के ही अंतर्गत है, तो इसे हमें ध्यान रखना है। निपुण के बाद निष्ठा की बात की जाती है, तो निष्ठा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको ट्रेंड किया जाएगा। साथ ही साथ न सिर्फ आपको ट्रेंड किया जाएगा, चाहे वो स्कूल हेड्स हो, चाहे वो स्कूल टीचर हों, उनको एडवांसमेंट की तरफ ले दिया जाएगा। होलिस्टिक एडवांसमेंट की बात की जा रही है, आ, मतलब कि पूरी तरह से, ठीक है, हम उनको एडवांस्ड बना देंगे, उनकी ट्रेनिंग होगी, उनको बाकायदा बताया जाएगा किस तरीके से पढ़ाया जाए, किस तरीके से अब आधुनिक परिवेश में पढ़ाया जाए और प्लेइंग के माध्यम से, गेम के माध्यम से, मतलब कि हौसला बढ़ाया जाए और शिक्षा को अग्रसर किया जाए। शिक्षा पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, ये ये बात जो कही जाती है उसको सच्चा किया जाए, सही साबित किया जाए। इसके अलावा एफ एल एन आता है, एफ एल एन का भी स्कीम चल रहा है निष्ठा के तहत ही। ये एक आप कह सकते हैं जैसे होता है ना एक भाग, फिर उसका उप विभाग, उपभाग, इस तरीके का है। एफ एल एन है फाउंडेशनल लिटरेसी बताया गया, मतलब कि हम बच्चों का जो फाउंडेशन है उसको सही करेंगे। तो फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी की बात की जा रही है, इसके लिए भी बाकायदा ट्रेनिंग चल रही है अभी हम लोगों की। जैसा कि मैं एक शिक्षक हूँ तो हम लोगों ने छः ट्रेनिंग एफ एल एन का कर लिया है। आप इसमें कोई भी कर सकता है, इसके लिए कोई इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि हम सरकारी जॉब ही कर रहे हों। अगर हमारी इच्छा है तो हम एफ एल एन को देख सकते हैं। आपको करना कुछ नहीं है, गूगल प्ले स्टोर में जाइए, निष्ठा ऐप को डाउनलोड कीजिए और कुछ वेबसाइट्स हैं, कुछ लिंक्स हैं, उन लिंक्स के थ्रू आप टीचर से संपर्क करके इस ट्रेनिंग को करिए, तो इसको अनुभव करिए और अनुभवात्मक शिक्षा को समझने की कोशिश कीजिए। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।